आउज बिल्लाहिमिन शेटवानिर रौजीम बिस्मिल्लाहित रौख्वानिर रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसिन रवा और आप लोग देख रहे हैं 24R7 टीचर्स ऑनलाइन दोस्तों हमारी एकनॉमिक्स के कलाफ चल रही है और आज उस सीरिव का दस्मा लेक्चर है दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि आप लोगों को इन्शालला एकनॉमिक्स की समझ आ रही होगी और आप यकीनन इस सीरिव से फाइदा उठा रहे होंगे दोस्तों आज की कलाफ शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली कलाफ के अंदर क्या चीज़ें पढ़ी थी दोस्तों पिछली कलाफ के अंदर हम लोगों ने बात की थी Elasticity के हवाले से, लचक के हवाले से, उसमें हमने तलब की लचक देखी थी, यानि Elasticity of Demand, उसमें हमने Supply की लचक देखी थी, Elasticity of Supply और भी बहुत सारी Elasticities हमने देखी थी. ना सिरफ Elasticities को हमने देखा था, बलके मैंने आपको कैलकुलेट करना भी सिखाया था, कि जब हमें कोई numerical question आ जाता है related to the Elasticities topic, तो आप उनको कैसे कैलकुलेट करेंगे. और आखिर पे मैंने आप लोगों को एक exercise भी दी थी, मुझे पूरी उमीद है कि सारे दोफ्तों ने वो exercise फॉल्व कर ली होगी, अगर किसी को exercise फॉल्व करने में कोई issue आ रहा है, तो वो मुझे comment करके मुझे से पूछ सकता है, सीख सकता है, तो दोफ्तों, यहां तक तो थ हम लोगों ने अपनी class point up की थी, और आज की class में हम अपनी जो discussion है, वो elasticity के उपर जारी रखेंगे, और कुछ और topics हैं, जो elasticity से related हैं, उन के बारे में पढ़ेंगे, दोफ्तों, हम आज की class में देखेंगे, कि point elasticity of demand से क्या मुराद है, और इसकी भी हम उसी तरह calculation भी इसके साथ हम arc elasticity of demand भी देखेंगे, ये दोनों जो elasticity हैं, इसमें हमारे पाफ point elasticity of demand और arc elasticity of demand, ये दोनों मतलब नई elasticity हैं, और इन को हम calculate करना भी सीखेंगे, इसके साथ ही हम लोग ये भी देखेंगे, कि elastic और in elastic क्या होता है, और इन दोनों में फर्क क्या है, हम ये देखेंगे कि Elastic Demand में और In Elastic Demand में क्या फर्क है उसके साथ ही हम इन से Related जो Equation है कि कब हमारी जो Demand है वो Elastic Consider की जाती है और कब हमारी जो Demand है वो In Elastic Consider की जाती है ये ना फिरह हम Numerical Example के जरीए देखेंगे बलके with the help of different graph मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि कैसे Elastic Demand होती है और कैसे In Elastic Demand होती है तो चलिए दोस्तों हम आज की class शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की class का जो हमारा पहला topic है वो है Point Elasticity of Demand अब ये क्या होती है Point Elasticity of Demand is actually not a new type of Elasticity ये कोई नई किसम नहीं है लचक की Point Elasticity of Demand is the ratio of percentage change in quantity demand इससे मुराद आपकी percentage change है demand के अंदर of good to the percentage change is price calculated a specific point of demand curve ये एक specific point के उपर demand curve के उपर जो है वो मैयर की जाती है बिलकुल near near वो point होते हैं almost तो इसलिए इसको Point Elasticity of Demand का जोता है दोस्तो इसको calculate करने का formula भी same like वैसे ही है जैसे हमने price elasticity of demand calculate की थी इसमें आपको screen के उपर नजर आ रहा है percentage change in the quantity demand with respect to the percentage change in price अब इसकी example भी आपको screen के उपर नजर आ रही है let's assume that if the cost of a trip changes from 2 P02 to RF3 P1 per passenger demand per day fall from 500 units to Q1 Q0 to 400 Q1 तो इसमें हमने point elasticity of demand जो है वो find out करनी है by using the above formula इसमें हम सब पहले percentage change in demand calculate करेंगे वो हम जैसे हम पहले calculate करते हैं कि हम 500 minus 400 तो यह हमारे पास 100 आ जाएगा इसके बाद 500 plus 400 divided by 2 और multiply by 100 करेंगे जब हमने 500 minus 400 किया तो हमारे पास 100 आ गया और 500 plus 400 900 divided by 2 तो यह आपके पास 450 आ गया जब हमने 100 को divide किया 450 के साथ और उसको multiply किया 100 के साथ तो हमारे पास जवाब है वो 22 शरिया 22% आ गया अब इसके बाद हम change in price find करेंगे अब देखें पहले हमारे पास price जो है वो 2 थी और फिर बाद में 3 हो गई तो हमारे पास P0 जो है वो 2 है minus 3 आ जाएगा और 2 plus 3 वो 5 बन जाएगा और divided by 2 और multiply by 100 आ जाएगा इसमें देखें 2 minus 3 जो है वो minus 1 हमारे पास जवाब आ गया और 2 plus 3 5 हो गया divided by 2 तो यह हमारे पास 2.5 आ गया और multiply by 100 तो यह जब हमने calculate किया तो हमारे पास minus 40% आ गया अब हम इसको अपने formula के अंदर put करते हैं कि percentage change in quantity demand तो हमारे पास 22 इशरीय 22% है और percentage change in price तो यह हमारे पास minus 40% है तो हमारा जो जवाब है वो minus 0.555 आ गया दोस्तो यह है हमारी elasticity और आगे आज की ही इसी class में हम यह देखेंगे कि इस से 0.555 से मुराद क्या है और क्या यह इकाई के बराबर है या इकाई से कम है elasticity यह आज की class में हम देखने वाले हैं अगली slide पर दोस्तो आज की दूसरी आपको elasticity निवर आ रही है and that is known as the arc elasticity of demand अब यह क्या है the arc elasticity of demand is calculated by finding the percentage based on the average of the starting and closing price of the quantities quantities इसमें हम लोग जो है different quantities की average निकालते हैं और फिर with the help of these calculated average we have find out the arc elasticity of demand अब इसको करते कैसे है formula आपको screen के उपर नजर आ रहा है qd minus q1 मतलब quantity demand 2 और quantity demand 1 इसके बाद है midpoint qd आपकी यह जो average हो की quantity demand की that is known as the midpoint of the quantity demand इसके बाद नीचे दिया हुए जी p2 minus p1 इसे मुराद price 2 और price 1 है और midpoint वही आपकी average होगी p2 और p1 को calculate करने से इसकी example आपको screen पर नजर आ रही है if the price of the product decreases from 10 to rf8 कि अगर हमारी जो कीमत है वो 10 से 8 हो जाए leading to the increase in the quantity demand from 40 to 60 unit calculate the r elasticity of demand और हमारे जो unit है quantity demand के वो 40 से 60 हो गए हैं तो हमने r elasticity of demand calculate करना है दोस्तों अब इसमें देखें हमारी जो qd2 है वो हमें दी गई है quantity demand 2 वो 60 है quantity demand 1 जो है वो 40 है इसी तना p2 price 2 जो है वो 8 है और p1 जो है वो हमार पा 10 है लेकिन हमार पा midpoint नहीं दिये गए ना तो quantity demand के और नहीं price के first of all we have to calculate the midpoint of quantity demand and the midpoint of the price now we have seen the quantity demand midpoint वो आप कैसे calculate करोगे वो आप quantity demand 1 plus quantity demand 2 divided by 2 अब देखें quantity demand 1 हमारे पाफ 40 है और quantity demand 2 जो है वो हमारे पाफ 60 है 100 हो गया divided by 2 तो हमारे पाफ जो जवाब है वो 50 आ गया अब इसके बाद हम midpoint निकाल लेंगे price का अब वो price का calculate करने के लिए हम क्या करेंगे अब P1 plus P2 divided by 2 अब यह 10 plus 8 यह 18 बन गया divided by 2 तो हमारे पाफ जवाब जो है वो 9 आ गया अब हम इसके अंदर अपने formula के अंदर values को put करेंगे अब यहां पर देखें QD quantity demand 2 वो हमारे पाफ 6 है minus 40 divided by midpoint वो हमने 50 निकाल ले है वो 50 आ गया इसके बाद हमारे P2 है वो 8 है और minus 10 वो हमारे P1 है divided by 9 यह हमारा midpoint आ गया हमने आगे इनको calculate किया तो 60 में से 40 गये तो आपके पाफ 20 बचते हैं और 8 में से 10 गये तो minus 2 बचते हैं और divided by 50 और 9 आ गया इसके बाद जब हमने 20 divided by 50 किया तो अब के पाफ 0.40 आ गया और जब हमने minus 2 को divide किया 9 के साथ तो वो आपके पाफ minus 0.22 आ गया अब जब हमने इसको further calculate किया तो वो हमारे पाफ 0.81 जो है वो answer आ गया और ये हमारी arc elasticity of demand है तो दोस्तो इस तरीके से आप point elasticity of demand भी calculate कर सकते हो और arc elasticity of demand भी calculate कर सकते हो अब अगली screen के उपर दोस्तो आपको नज़र आ रही है कुछ equation जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारी जो elasticity है वो elastic है या in elastic है आप देखें हमने जो पीछे arc elasticity of demand calculate की उसका जवाब 1.8 आया इसका मतलब ये है कि ये एक से ज्यादा है और इससे पीछे हमने जो point elasticity आज की ही class में calculate की वो हमारे पाफ 0.55 आया इसका मतलब ये है कि ये below 1 है तो हमने below 1 और above 1 की condition के अंदर देखना है कि हमारी जो elasticity है वो elastic है या in elastic है अब वो कैसे चेक करेंगे अब यहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है सबसे पहले elastic demand अब आपकी जो demand है वो उस वकत elastic हो कि जब आपकी जो elasticity का result है वो above 1 आएगा मतलब जो हमने arc elasticity calculate की है उसके अंदर हमारा जवाब जो है 1.8 something आया है तो वो हमारी elastic demand है जब के हमारी जो इससे पीछे हमने point elasticity of demand calculate की आज की class में ही वो उसका जवाब 0.55 था वो हमारी below 1 है तो इसका मतलब यह है कि वो हमारी in elastic demand है आज की ही class में हम लोग ये भी देखेंगे कि elastic demand और in elastic demand जो है वो basically होती क्या है पहले हम इन चीज़ों को समझ लेते हैं अब elastic demand के अंदर लेके है हमारी जो elasticity है वो एक से ज्यादा होगी जैसे हमारी arc elasticity के अंदर आई है अब इसके अंदर भी दो conditions होती है एक कीमत आपकी rise हो रही होती है दूसरी आपकी कीमत जो है वो क increase हो रहा होता है अगर आपकी price जो है वो कम हो रही है और उसमें percentage change in P with respect to the percentage change वो higher है तो आपका जो total revenue है वो increase हो रहा होता है इसी तना जब हम in elastic की बात करते हैं तो उसमें हमारी जो elasticity है वो एक से कम आती है अब इसमें भी आपके पाफ दो condition है एक price rise की है और एक price fall की है इसमे percentage change in P greater than the percentage change in quantity जब ये condition होगी तो उसमें आपका जो total revenue है वो increase हो रहा होगा अभी for the time being total revenue को मुराद आप कुछ भी ना ले हम आएंदा आने वाली class के अंदर जो है total revenue के पर within detail बात करेंगे लेकिन आप फिर इतना फमय जलें कि जब आपकी in elastic demand है तो उसमेंद अगर आपकी की जो है वो कम हो रही है गिर रही है तो आपका जो total revenue है वो भी गिर रहा होता है लेकिन अगर हम बात करते हैं unit elastic demand की इसका मतलब यह है कि आपकी जो elasticity है ना तो वो एक से कम है और ना ही एक से जाइद है बलके एक के बराबर है अब इसमें भी दो सूरते हाल है एक price का rise होना ए इसमें जो perfect change in price आएगी वो बराबर होगी perfect change in quantity आपकी demand के अंदर चाहे वो price fall हो चाहे वो आपका price rise हो अब जब हमारी elasticity एक के बराबर होगी तो उसवकत हमारा जो total revenue है वो भी unchanged होगा मतलब यह कि ना तो वो increase हो रहा होगा और ना ही वो decrease हो रहा होगा दोस्तों यह तो कुछ हमारी elasticity के हवाले से हो गया और आज की ही class में हम अपने elasticity के topic को conclude करेंगे इसके साथ मैंने आपको यह बताया था कि हम यह भी देखेंगे कि elastic demand और in elastic demand से क्या मुराद है अब screen के उपर आपको elastic demand की definition ज़र आ रहे ही है when the change in price with respect to the demand is little जब आपकी जो demand है उसके अंदर demand आपकी price में ज्यादा तबदिली आए और demand में कम आए तो इसको हम elastic demand कहते है in simple word demand is more increases आपके जो demand है वो ज्यादा increase हुई है but the price is less decreases और जो आपकी कीमत है वो कम decrease हुई है या increase हुई है to the demand that is known as the elastic demand इसको हम elastic मतलब यह elastic demand उस सुरुत में होगी जब आपकी जो demand है उसमें ज्य तबदिली है अब इसको हम एक table के जरी रिप्रिवेंट करते हैं यहां पर देखें price दी हुई है 10 और 15 demand दी हुई है 60 और 40 अब देखें 10 से 15 के उपर price में फिरफ 5 का change आया लेकिन अगर आप demand को देखें तो वो 60 से 40 हो गई है कम हुई है तो वहां पे जो change है वो 20 का आया त तो यह demand के अंदर जो तबदिली है वो ज्यादा आई है और आपकी जो price में तबदिली है वो कम आई है जब आपकी ऐसी सुरतिहाल होगी के price में तबदिली कम आए और demand में ज्यादा आए तो उसको हम elastic demand कहते हैं अब इसको अगर हमने graphically देखना हो तो यहां पे आपको demand है तो यहां पे यह point बन गया इनको जब भिलाया तो यह हमारा demand कर बन गया अब यहां पे देखें एक यह arrow दिखाया गया एक यह arrow दिखाया तो यहां पे आपके 20 जो है वो यहां पे देखें इसकी जो वीर्थ है वो ज्यादा है demand की और जो price की वीर्थ है वो कम है और यही हमने पढ़ा है कि हमारी जो demand है वो elastic उस वकत होगी जब demand में ब्यादा तब्दीली होगी और जो price है उसमें कम तब्दीली होगी दोस्तों इसके बाद हमारा जो आज का आखरी topic है वो है in elastic demand अब in elastic demand है वो आपका उलट है elastic demand के अब price में आपकी व्यादा तबदिली आएगी और demand में कम तबदिली आएगी इसकी definition देख लेते हैं when the change in the price with respect to the demand is bigger जब आपकी price में व्यादा तबदिली आए demand की निफबत this situation is known as inelastic demand तो ये आपकी जो फुरतिहाल होगी ये inelastic demand की होगी in simple word demand is less increase आपकी जो demand है वो कम increase या decrease होई है लेकिन जो आपकी price है वो ज्यादा increase या decrease होई है तो इसको हम inelastic demand कहेंगे अब यहां पर देखें आपको एक table नज़र आ रहा है यहां पर price जो है वो 10 से 15 होई है मतलब 15 तबदिली आई है लेकिन जो demand है वो 60 से 50 होई है मतलब इसके अंदर 10 की तबदिली है अब देखें price के अंदर जो है वो आपकी ज्यादा तबदिली देखने को नज़र आ रही है तो इसका मतलब यह है कि यह हमारी inelastic वाली situation है अब इसके अंदर हम graphical देख लेते हैं इसको अब यहां पर देखें हमारी price जो है पहले 10 है और उस पर demand जो है वो 60 है तो 10 price से हमारी जो demand है OX पर वो 60 और यह एक point बन गया अब हमारी जो price है वो 25 हो गई OY पर और यहां से OX की तरफ अगरम जाते हैं 50 के उपर तो यह हमारी demand हो गई उफर ही यह point बन गया इनको जब हमने मिलाया तो यह green color का हमारा demand कर बन गया अब यहां पर देखें price के अंदर जो आपको arrow नज़र आ रहा है वो व्यादा विर्थ का है और यहां पर जो demand के अंदर नज़र आ रहा है यह कम का है तो दोस्तों यह थे हमारे elasticity से related topic इसमें हमने elastic demand को देखा फिर in elastic को देखा और उसमें भी मैंने आपको बताया कि जब हमारा जो elasticity का जवाब है अगर वो एक से ज्यादा है तो हमारी जो demand है वो elastic होगी मतलब demand में ज्यादा तब्दिली होगी और price में कम होगी और जब हमारी situation कुछ ऐसी हो कि हमारा जो elasticity का जवाब है वो एक से कम आ गया below आ गया तो वो हमारी जो demand वो in elastic होगी मतलब price में ज्यादा तब्दिली होगी और demand में कम तब्दिली होगी और जब हमारी elasticity का जवाब जो है वो बिलकुल बराबर एक आ गया तो इसका मतलब यह है कि दोनों में जो तब्दिली है price में और demand में वो equal है और वो हमारा unit elastic demand बन जाता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की class अब आप जल्दी से अपनी notebook open कर लिजिए क्यूंके अगली screen के उपर आपको आज की class की exercise नजर आ रही है इसमें दो question दिये हुए है suppose initially at price RF5 per kg P0 demand वाफ 3 kg जब आपकी P05 है तो demand आपकी 3 kg है Q0 and after the price has changed RF4 per kg जब आपकी price जो है वो P05 से P14 हो गई है तो demand is also changed from 3 kg to 4 kg Q1 calculate the arc elasticity of demand यहां पर arc नहीं लिखा हुआ तो इसके अंदर आपने ARC add कर लेना है तो यह arc elasticity of demand आ जाएगा इसके बाद second question जए है वो point elasticity का है तो point elasticity आप calculate करेंगे how to find the point elasticity of demand with the following information we know that the demand is changed from 5000 unit to 25000 unit and the price is changed from 10 to at price RF8 अब यह दो question है इसमें आप जो है एक question में point elasticity of demand calculate करेंगे अबव में और नीचे वाले में आप point elasticity of demand और नीचे वाले में आप point elasticity of demand जो है वो calculate करेंगे दोस्तों आज की class हम यहीं पे खतम करेंगे और हम जल्दी से summarize कर लेते हैं कि आज की class के अंदर हम लोगों ने elasticity के topic को conclude गिया है उसमें आखरी जो हमर पब दो elasticity बज़ते थी इन point elasticity और arc elasticity उनको पड़ा है उसके बाद हमने elastic demand को देखा है इन elastic demand को देखा है और साथ ही मैंने आप लोगों को graphical representation के वरी इसको समझाने की कोशिश की है और साथ ही आप लोगों को ये भी बताया है कि जब आपकी elasticity जो है वो एक से व्यादा या एक से कम या एक के बराबर होगी तो उस सुरत में क्या होगा elastic होगा या in elastic होगा या unit elastic होगा दोस्तों ये थी हमारी आज की class और हम यहीं पे खतम करते हैं दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको इन economics की series से इंशालला फाइदा हो रहा होगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए जिनका ये subject है और comments की फूरत में अपना feedback दीजिए ताके मैं और अच्छी वीडियो बनाता रहा हूँ और मेरा channel 24R7 teachers online subscribe कीजिए ताके मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सके दोस्तों मिलते हैं अगली economics की class में उस वकत तक के लिए मुझे इज आफ़त दीजिए थैंक्यू वरी माच्ट दोफ्तों अलाहाफिव